बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 8 सामाजिक अध्ययन के अंतर्गत संसाधन एवं विकास विषय का दूसरा पाठ, भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन संसाधन। हम आपको बताएंगे इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर, लेकिन एक बार पाठ को जरूर पढ़ लें बच्चों, ताकि आपको पूरा पाठ अच्छे से समझ आ जाए और यहाँ पर जो आपको प्रश्नों के उत्तर बताए जाएंगे उन्हें भी आप अच्छे से समझ सकें। चलिए जान लेते हैं इस पाठ में संबंधित प्रश्नों के उत्तर अभ्यास प्रश्न उत्तर से। और सबसे पहला प्रश्न है बच्चों आपका, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और आप देख सकते हैं ये है आपका पहला प्रश्न और फर्स्ट प्रश्न है ये, मृदा निर्माण के लिए उत्तरदायी दो मुख्य जलवायु कारक कौन से हैं? तो कौन से हैं बच्चों, आपने पाठ में पढ़ा होगा ना। चलिए उत्तर देख लेते हैं। उत्तर में आप लिखेंगे मृदा निर्माण के दो मुख्य जलवायु कारक और हेडिंग डाल के ऐसे, नंबर एक तापमान और नंबर दो वर्षण। ठीक है ना, तो ये आप लिख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद दूसरा यानी कि सेकेंड क्वेश्चन आपका, भूमि निम्नीकरण के दो कारण लिखिए। उत्तर में लिखेंगे भूमि निम्नीकरण के दो कारक और यहाँ पर जो है दो कारण में, इसके बाद यहाँ पर हेडिंग डाल देंगे आप इस प्रकार से लिख के। उसके बाद नंबर एक लिखेंगे आप मानवीय कारण, समझ रहे हैं ना आप, मानवीय कारण लिखेंगे, हेडिंग डालेंगे। उसके बाद लिखेंगे वनोन्मूलन, अतिचारण, रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग। और दूसरा कारण लिखेंगे प्राकृतिक कारण, वर्षा दोहन, भूस्खलन और बाढ़। ठीक है ना, तो इस प्रकार से आप अपने इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। थर्ड क्वेश्चन शुरू होता है बच्चों, भूमि को महत्वपूर्ण संसाधन क्यों माना जाता है? उत्तर में क्या लिखेंगे आप? उत्तर लिखेंगे भूमि हमारे जीवन का आधार है, इसके बिना हमें आवास, खाना, पानी आदि कुछ भी प्राप्त नहीं होगा। होगा बच्चों? नहीं होगा ना, क्योंकि बिना जमीन के, बिना भूमि के कुछ भी मिलना संभव नहीं है। तो इसी प्रकार से आप अपना उत्तर लिखेंगे। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न शुरू होता है आपका, किन्हीं दो सोपानों के नाम बताइए जिन्हें सरकार ने पौधों और प्राणियों के संरक्षण के लिए आरंभ किया है। तो आप देख रहे हैं ना प्रश्न, ये आपका अगला प्रश्न, किन्हीं दो सोपानों के नाम बताइए जिन्हें सरकार ने पौधों और प्राणियों के संरक्षण के लिए आरंभ किया है। उत्तर में आप लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे दो सोपान और हेडिंग डाल के लिखेंगे नंबर एक जैव मंडल निश्चय तथा राष्ट्रीय उद्यानों की स्थापना, और नंबर दूसरा लिखेंगे अवैध शिकार और कटाई आदि पर रोक लगाना। ठीक है ना, तो इस प्रकार से आप अपने इस प्रश्न का उत्तर लिखें। देख रहे हैं ना आप, ये है प्रश्न और उसका उत्तर। फिर प्रश्न है बच्चों, ध्यान देंगे, जल संरक्षण के तीन तरीके बताइए। और कौन कौन से तीन तरीके होते हैं जल संरक्षण के?
आप इस प्रकार से लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे जल संरक्षण के उपाय, और यहाँ पर जो है, यहाँ पर हेडिंग डाल के लिखेंगे नंबर एक वृक्षारोपण। क्या लिखेंगे? नंबर एक वृक्षारोपण। नंबर दो कर देंगे इसे, नंबर दो रिसाव रोकना, कॉमा लगा के वाष्पीकरण रोकना, ठीक है। तो इस प्रकार से आप जो है नंबर एक कारण में लिखेंगे वृक्षारोपण, उपाय जो है यहाँ पर लिखेंगे नंबर एक वृक्षारोपण, नंबर दो लिखेंगे रिसाव रोकना और वाष्पीकरण रोकना, और नंबर तीसरा ये लिखेंगे वर्षा जल संग्रहण, ठीक है। आई बात समझ में? जल संरक्षण के उपाय में क्या लिखेंगे? नंबर एक पे लिखेंगे आप वृक्षारोपण, नंबर दो पे लिखेंगे रिसाव रोकना और, और लिखेंगे यहाँ पर और वाष्पीकरण रोकना, और नंबर तीसरा लिखेंगे वर्षा जल संग्रहण। तो याद रखें बच्चों, इसी प्रकार से आप लिखें। अब इसके बाद प्रश्न शुरू होता है बच्चों। दूसरा प्रश्न यहाँ पर सही उत्तर को चिन्हित कीजिए, यानी कि आपने क्या करना है, सही का चिन्ह लगाना है सही ऑप्शन पर। और फर्स्ट है आपके लिए, निम्नलिखित में से कौन सा कारक मृदा निर्माण का नहीं है। और ये तीन ऑप्शन आप देख सकते हैं, आपने पाठ तो पढ़ ही लिया होगा। तो इन तीनों में से आपको सही कौन सा लगता है? समय, नंबर एक समय, मृदा का गठन नंबर दो, या जैव पदार्थ। तो क्या क्या गया यहाँ पर दे रखे तीन ऑप्शनों में से आपने सही ऑप्शन पे चिन्ह लगाना है। चलिए उत्तर बता देते हैं आपको। आप लिखेंगे मृदा का गठन, यानी कि ये वाला ऑप्शन आपका सही है। तो आप जो है इस पे ध्यान देंगे, इसी पे आप जो है सही का चिन्ह लगाएंगे, ख वाला मृदा का गठन। अगला प्रश्न है बच्चों सेकंड, इसमें निम्नलिखित में से कौन सी विधि तीव्र ढालों पर मृदा अपरदन को रोकने के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। और यहाँ पर भी आपके लिए इस प्रश्न में तीन ऑप्शन है, आप देख सकते हैं क्या क्या गए, रक्षक मेखला, मल्चिंग और वेदिका कृषि। तो इन तीनों में से आपको क्या लगता है कि कौन सा सही होगा बच्चों? चलिए उत्तर बता देते हैं। उत्तर में आप देख सकते हैं वेदिका कृषि। तो आप सही का ऑप्शन किस पे लगाएंगे? इस पे लगाएंगे सही का चिन्ह, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये गया ऑप्शन है आपका, याद रखेंगे कौन सा है, गया ऑप्शन है ये आपका, और यही जो आपका सही होगा। तो उत्तर लिखेंगे वेदिका कृषि। अगला प्रश्न है बच्चों, ध्यान दें, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकृति के संरक्षण के अनुकूल नहीं है। और यहाँ पर जो है क वाला है, जब आवश्यकता न हो तो बल्ब को बंद कर देना चाहिए। ख है, जब नल का उपयोग के बाद तुरंत बंद कर देना चाहिए, यानी कि नल को उपयोग के तुरंत बाद बंद कर देना चाहिए। और ग है यहाँ पर खरीदारी के बाद पॉलीपैक को नष्ट कर देना चाहिए। तो क्या लगता है आपको इन तीनों में से, यह है क और यह है ख और यह है ग, इन तीनों में से कौन सा ऑप्शन सही है? आप ध्यान दें, उत्तर में लिखेंगे आप ग वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, खरीदारी के बाद पॉलीपैक को नष्ट कर देना चाहिए। तो आप इस पे जो है सही का चिन्ह लगाएंगे, ठीक है। ये आपका प्रश्न था यहाँ पर, और सही ऑप्शन है आपका ग वाला, आप देख सकते हैं। इसके बाद बच्चों अगला प्रश्न यहाँ पर तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। आप अपनी पाठ्य पुस्तक में देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर आपको हल्का थोड़ा दिख रहा होगा, तो आप अपनी पाठ्य पुस्तक से देखें, इसका मिलान करना आपने। तो ये जो यहाँ पर जो दे रखा है, इन दोनों को जो है आपने मिलाना है इस प्रकार से। तो कैसे मिलाएंगे आप, उत्तर में देख सकते हैं आप यहाँ पर, उत्तर ये है आपका, भूमि उपयोग के साथ मिलाएंगे भूमि का उत्पादनकारी उपयोग, और ह्यूमस के साथ मिलाएंगे ऊपरी मृदा पर निक्षेपित जैव पदार्थ, चट्टान बांध पर मिलाएंगे मृदा अपरदन को रोकना, और कृषि योग्य भूमि के साथ मिलाएंगे कृषि के लिए उपयुक्त भूमि। तो ये होगा आपका उत्तर। देख रहे हैं ना आप, इस प्रकार से आप मिलान करेंगे, ये सही मिलान है आपका, यहाँ से आप लिख सकते हैं। चौथा प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित कथनों में से सत्य अथवा असत्य बताइए। सत्य है तो उसके कारण लिखिए। ध्यान दें आप कि पहले तो आपने सत्य असत्य बताना है, यदि आपको लगता है कोई सत्य है तो उसका कारण भी आपको बताना है। चलिए देख लेते हैं प्रश्न। फर्स्ट है, भारत का गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान अत्यधिक आबाद प्रदेश है। तो क्या ये सत्य है बच्चों? उत्तर में देख सकते हैं आप, बिल्कुल सत्य है। सत्य है ना? उत्तर आप इसी प्रकार लिखेंगे सत्य, और फिर लिखेंगे कारण, और जो हेडिंग डाल के लिखेंगे कारण क्या है। नंबर एक, यह मैदान अत्यधिक उपजाऊ है जिसके कारण अधिक जनसंख्या का भरण पोषण कर सकता है। दूसरा कारण है, इस मैदान की जलवायु मानवीय गतिविधियों के अनुकूल है। और तीसरा कारण है बच्चों, यह मैदान समतल है जिसके कारण यातायात के साधनों, नगरों तथा उद्योगों का विकास हुआ है। तो इस प्रकार से आप जो है पहले का जो है आंसर लिख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन देखें बच्चों, भारत में प्रति व्यक्ति जल की उपलब्धता कम हो रही है, तो ये सत्य है या असत्य है, इसका क्या कारण है, ये सब आपको लिखना है। तो जल की कमी तो हो रही है, आप भी जानते हैं, तो ये क्या है, सत्य है। और कारण क्या है बच्चों, कारण में लिखेंगे आप नंबर एक, भारत की जनसंख्या तेजी से बढ़ रही है। दूसरा कारण लिखेंगे, प्रदूषण के कारण जल दूषित हो रहा है, लोग गंदगी कर देते हैं ना जल में, पानी में, इसलिए वो प्रदूषित हो रहा है। इसके बाद तीसरा प्रश्न है बच्चों, तटीय क्षेत्रों में पवन गति रोकने के लिए वृक्ष कतार में लगाए जाते हैं जिसे बीज की फसल उगाना कहते हैं। कहते हैं ना बीज की फसल, यानी कि एक पौधा, दूसरा पौधा, तीसरा पौधा, चौथा पौधा, ऐसे कतार में लगाए जाते हैं पौधे, और इन्हें क्या कहते हैं, बीच में खेती होती है, फिर इस साइड में जो है पौधे लगे होते हैं, लगे होते हैं ना चारों तरफ से, तो कतार में क्यों लगाते हैं? तो यहाँ पर लिखेंगे आप, बिल्कुल सत्य बात है ये। और कारण लिखेंगे, कारण ये है कि पवन गति को रोकने के लिए वृक्ष कतारों में लगाए जाते हैं ताकि जो है जो हवाएं, तेज हवाएं चलेंगी उनसे क्या होगा, उनका प्रेशर थोड़ा कम हो जाएगा, ताकि मृदा का अपरदन कम हो, यानी कि मिट्टी उड़े नहीं, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। अगला है बच्चों, ध्यान देंगे, मानवीय हस्तक्षेप और जलवायु परिवर्तन पारितंत्र को व्यवस्थित रख सकते हैं। ये सत्य है या असत्य है? तो इसको लिखेंगे आप असत्य, ठीक है। तो इस प्रकार से आप अपना उत्तर लिखें।
अब बात करते हैं बच्चों, यहाँ पर पांचवा प्रश्न आता है क्रियाकलाप, यानी कि आपके लिए एक्टिविटी से संबंधित प्रश्न है। इनके उत्तर आप स्वयं से लिखेंगे, केवल आप जो है प्रश्नों को समझें और उत्तर में क्या लिखना है इसे आपको डिसाइड करना है। तो यहाँ पर जो है क्रियाकलाप से संबंधित प्रश्न में आता है, भूमि उपयोग प्रतिरूप के परिवर्तन के लिए उत्तरदायी कुछ और कारणों की चर्चा कीजिए। तो आपस में चर्चा कीजिए बच्चों आप, क्या आपके स्थान पर भूमि उपयोग प्रतिरूप में कोई परिवर्तन हुआ है? अपने माता पिता बड़े लोगों से पता कीजिए। आप निम्नलिखित प्रश्नों को पूछकर एक साक्षात्कार ले सकते हैं। और क्या-क्या प्रश्न पूछ सकते हैं आप अपने घर में अपने बूढ़े बुजुर्ग बड़ों से या अपने आसपास के लोगों से क्या-क्या प्रश्न पूछेंगे, आप इस टेबल के अंदर या इस तालिका के अंदर से देख सकते हैं और ये प्रश्न आप पूछेंगे। जैसे कि यहाँ पर जो है लिखा हुआ है स्थान, जब आपके दादा दादी तीस वर्ष की आयु में थे और जब आपके दादा आपके माता पिता तीस वर्ष की आयु में थे, आप क्यों सोचते हैं कि ऐसा हो रहा है? क्या सामान्य क्षेत्र और खुले क्षेत्र विलुप्त हो रहे हैं? तो इन सारे प्रश्नों के उत्तर कहाँ लिखेंगे आप? इन जगह पे जो खाली जगह दे रखी है यहाँ पर आप स्वयं से लिखेंगे। किनसे? अपने घर में बड़ों से पूछ के। आगे देखते हैं, आपने जो तालिका पूरी की है उसके आधार पर भूमि उपयोग प्रतिरूपों का एक चित्र बनाइए। आप उसका चित्र भी बना सकते हैं जिन्हें आप 20 वर्ष बाद अपने पड़ोस में देखने की कल्पना करते हैं। आप क्यों सोचते हैं कि वर्षों बाद भूमि का उपयोग बदल जाता है? तो आप समझते हैं ना, पहले भूमि का उपयोग केवल कृषि कार्यों के लिए होता था, आजकल क्या हो रहा है, बड़े-बड़े कारखाने बन रहे हैं, फैक्ट्रियां बन रही हैं, कंपनीज बन रही हैं और साथ ही साथ क्या हो रहा है, अलग तरह की व्यापारिक फसलें उगाई जा रही हैं। तो आप समझ सकते हैं कि 20 वर्ष बाद जो है कृषि भूमि जो होगी उसका उपयोग और कुछ बदल सकता है, तो उसके आधार पर आप लिख सकते हैं। तो बच्चों इसके साथ ही इस पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर समाप्त होते हैं। तो बच्चों मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा। आपका दिन शुभ हो।